हाय फ्रेंड्स, हम सबने अभी पीछे आ, कुछ दिन पीछे एक वीडियो मैंने डाला था venus sign के ऊपर। venus sign हम सब समझ चुके हैं कि वो अट्रैक्शन की पावर्स हमें देता है, Love के लिए वो ब्लेस्ड प्लैनेट है। ओके, उससे हमें जो पावर्स मिलते हैं वो बहुत बहुत मिरेकुलस हैं, राइट right? तो वीनस का ये साइन उस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आप अगर अपने हैंड्स पे, रिस्ट पे बनाना चाहते हैं तो कहाँ कहाँ पे बना आ, सकते हैं। जो लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है उसका लिंक यहाँ पे मैं दे दूँगी, आप लोग उसे देख सकते हैं। आज हम वीनस के साथ साथ दूसरे प्लैनेट को ज्वाइन करके एक ऐसा स्ट्रॉन्ग एंड एक ऐसा पावरफुल हम एक एक एनर्जी क्रिएट करेंगे I would say कि जो आपके रिलेशनशिप्स में बहुत ज़्यादा मिरेकल करके दिखाएगा। ओके, सो आपने ये साइंस पहले कहीं देखे भी होंगे, बट इसको कैसे हम अपने relationship में यूज़ करें ये आप आज समझिए। सबसे पहली बात कि वीनस का जो साइन है वो सिंपल आपको बनाना होता है, एक सर्कल बनाया और उसके नीचे एक लाइन एक्सटेंड करके नीचे एक प्लस का साइन जैसा बनाना होता है ऐसे। और दूसरा मार्स का साइन होता है, मार्स का साइन थोड़ा सा टिल्ट होकर के ऊपर जाते हुए आपको लगेगा, ओके, एरो बना हुआ होगा। तो ये दोनों जो साइंस हैं, वीनस आपको पता है Love के लिए है, अफेक्शन के लिए है, अट्रैक्शन के लिए है। ये वीनस जो गॉडेस हैं वो आपको इन्हीं सब चीज़ों से भर देते हैं, ठीक है। आपकी love लाइफ को बहुत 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 ब्यूटीफुल बन जाता है, ब्यूटीफुल बना देते हैं, राइट। तो ये हो गया। सेकेंड है मार्स का साइन। मार्स का साइन क्या करता है, मार्स में जो क्वालिटी है वो बेसिकली है आपको एक्शन लेने के लिए एक स्ट्रेंथ मिलेगी, आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे, आप जो आपकी मेन Wish है, जो आपका फोकस है, ओके, आप उस फोकस को अट्रैक्ट करने में लग जाएंगे, उसके लिए वेज बनने शुरू होंगे, ठीक है, कि किस तरह से जो हम कहते हैं ना Law of attraction में कि एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है, पर हमें समझ नहीं आता कि क्या एक्शन लें, रास्ते कैसे निकलेंगे। तो ये जो मार्स का प्लैनेट है ये आपको उस चीज़ में हेल्प करेगा। अभी यहाँ पे हम मैं बेसिकली अभी यहाँ पे relationship के लिए ही बताऊंगी जिसमें कि दो पर्सन के नाम आएंगे। डेफिनेटली पहले आप होंगे, सेकंड आपका Specific person होगा। ओके, सो अभी क्या करना है आपको, आप ये साइन अपने ग्रैटिट्यूड जर्नल में बना सकते हैं। अगर आपके पास कोई ग्रैटिट्यूड जर्नल नहीं है तो आप कोई पेपर ले सकते हैं, उस पर बना सकते हैं। और इससे भी ज़्यादा अच्छा है कि अगर आप अपने फ़ोन में किसी तरह से एडिट करके इसको बना पाएँ और इसको सेव कर लें गैलरी में, because इसकी जो पावर है वो आप इसको रोज़ देखेंगे और देख करके इसमें जो अफर्मेशन अभी लिखवाऊंगी मैं, ये बताऊंगी मैं आपको, वो अफर्मेशन आप रोज़ पढ़ेंगे। इससे क्या होगा, एक तो मार्स की पावर्स आपको मिल रही हैं, ठीक है, कि आप अब रिसीविंग मोड में आ रहे हो because आप एक्शन लेने वाले हो, आपको वो मोमेंटम अब गेन होगा लाइफ में कि हाँ आप अपनी मंजिल तक पहुँचे।
ओके, दूसरा, बहुत फोकस्ड हैं, किस चीज़ के लिए पहुंचना है। आई I mean mean, अगर आप चल रहे हो तो पीछे क्या चीज़ लेके चल रहे हो, तो आपकी वो जो वीनस है, जो वीनस प्लैनेट नीचे बना रहेगा उसमें आपके Specific person का नाम होगा। तो ये this means ये जो ये जो क्लबिंग है दोनों प्लैनेट्स का साथ में, इसका मतलब ये है कि ये दोनों प्लैनेट्स मिलकर के आपके relationship को एक बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड की तरह प्रेजेंट करेंगे। Okay, suppose this is Mars, this is your Venus, Venus will go something like that, थोड़ा ऊपर की तरफ, and Mars is sorry Venus is यहाँ पे एंड मार्स थोड़ा ऊपर की तरफ टिल्ट होते हुए ऐसे क्लब होता है एक दूसरे से। तो ये जो क्लब है, ये जो ये जो बॉन्ड है, यही आप लोगों के relationship में आप लोग मैनिफेस्ट करेंगे फाइनली। ओके, कॉल्स नहीं आ रहे हैं, कमिटमेंट नहीं मिल रहा है, ये वो ये सब छोड़ करके फाइनल एक चीज़ है, ये बहुत पावरफुल, बहुत मिराकुलसली आप लोगों को हेल्प करेगी। ओके, इसका एक छोटा सा वीडियो मैंने यहाँ पे बना दिया। See I am not very good in you know craft and all, लेकिन फिर भी I tried कि मैं किसी तरह से इसको यहाँ पे करके दिखा दूँ ताकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स में क्वेश्चंस आप लोग जो पुट करते हैं वो एक ही बारी में यहीं पे आप लोगों को उसके आंसर्स मिल जाएँ। ओके, इस तरह से बनाना है सिंपल। पहले तो वीनस का जो प्लैनेट है वो रेड कलर के पेन से बनेगा। ओके, और रेड कलर से बनाने के बाद आप जो मार्स का है उसका साइन आप ब्लू कलर के पेन से बनाएंगे। सो यहाँ पे दो कलर्स का ही इस्तेमाल होगा, रेड एंड ब्लू। ओके, अगर रेड नहीं है तो पिंक कलर यूज़ कर सकते हो आप वीनस के लिए। वीनस के लिए सिर्फ ऑप्शन है, मार्स के लिए it will be blue only. ठीक है, जो अफर्मेशन लिखनी है वो आप रेड से या ब्लू से किसी से भी लिख सकते हैं। ठीक है, आपको क्या करना है, आप अपना जो भी अगर जर्नल बना रखा है उसमें एक पेज निकालिए, उस पेज पे आप इस साइन को बड़ा बड़ा सा थोड़ा बना के रखिए और जो फर्स्ट है जहाँ पे वीनस है, ओके, जो वीनस का साइन बनाया है वहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे। ठीक है, वेर इन मैंने यहाँ पे गर्ल बॉय का नाम अलग अलग लिखा है, इसका ये मतलब नहीं है आप वीनस मीन्स आपके लिए है, वो अट्रैक्शन की पावर्स आपके पास है। तो आप वीनस के प्लैनेट में अगर आप बॉय हैं तो अपना नाम लिखोगे, गर्ल हैं तो वीनस के प्लैनेट में आप अपना नाम लिखोगे। I hope this is very clear now. Okay, so Venus represents you, आपके अट्रैक्शन पावर्स को, आप में जो Love को अट्रैक्ट करने की पावर है उसको। ठीक है, तो आपने यहाँ पे वीनस में अपना नाम लिखना है, जैसे यहाँ पे मैंने गर्ल नेम लिखा हुआ है वैसे आप लिखोगे।
एंड जो मार्स है, जो मार्स ऊपर की तरफ जा रहा है वो एक्चुअली आपकी मंजिल है, डेस्टिनी है। ओके, वही आप अट्रैक्ट कर रहे हो, उसी के लिए आप एक्शन ले रहे हो। सो, उस मार्स के प्लैनेट वाला जो सर्कल है उसमें आप अपने Specific person का नाम लिखेंगे। ये कपल्स कर सकते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कर सकते हैं, हस्बैंड वाइफ कर सकते हैं। ओके, सो ये आपने किया। ये करने के बाद ये दोनों क्लब्ड हैं। अब ये जो बॉन्ड है ये ही आप मैनिफेस्ट कर रहे हो and this is very effective going to be in your relationship. अभी क्या करोगे आप, इसको बनाने के बाद साइड में ये अफर्मेशन लिखोगे जिसमें कि सिंपल सा आपको लिखना है, I have attracted him. Okay, I have attracted him. Him की जगह आप चाहो तो उनका नाम लिख सकते हो। सेकेंड लाइन में आप लिखोगे वी आर टुगेदर नाउ। बहुत सिंपल सा, ठीक है। I have attracted him, we are together now, मतलब बहुत स्पेसिफिक है, फोकस्ड है ये चीज़। अब क्या है, जब ये अफर्मेशन आपने लिख दी, इसको आपका डेली का एक्टिविटी होगा कि इस साइन को बने हुए आपको देखना है, देख करके इस अफर्मेशन को एटलीस्ट थ्री टाइम्स आपको पढ़ना है। आप चाहें तो इस साइन को आप मॉर्निंग में देख करके, मॉर्निंग, आफ्टरनून, नाइट कभी भी देखें, लेकिन दिन में एक बार की हैबिट ज़रूर रखिए। एक बार से ज़्यादा भी आप चाहें तो इसे अट्रैक्ट कर सकते हैं। ओके, क्योंकि आप जब इस साइन को देखोगे एक तो सबकॉन्शियस माइंड को बहुत स्ट्रांग वाली आप इंटेंशन दोगे कि जो इसमें लिखा है बहुत क्लियर क्लियर लिखा हुआ है that you have attracted your attracted your specific person and you are together now. ख़त्म। कुछ भी आगे uh, जो प्रॉब्लम्स रहती हैं उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो कमिटमेंट नहीं मिल रही है उसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपने यूनिवर्स में एक इंटेंशन सेट की है, बहुत ही Specific इंटेंशन, राइट। इसके बाद जब हम अफर्मेशन लिखते हैं, ग्रैटिट्यूड लिखना बहुत ज़रूरी होता है, हम सबको पता है। तो ग्रैटिट्यूड के लिए आप या thank you thank you thank you universe लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने, क्योंकि हम Specific प्लैनेट्स को यूज़ कर रहे हैं which are part of obviously universe, तो उनका नाम मैंने मेंशन किया है पहले, thank you thank you thank you Venus planet, planet Venus, और इसके बाद thank you thank you thank you Mars planet. Okay, क्योंकि इन्हीं दोनों की पावर्स हम यहाँ पे अट्रैक्ट कर रहे हैं, इन्हीं दोनों की ब्लेसिंग्स हमें चाहिए, इन्हीं दोनों का हम आ, अगर हमारे relationship में कहीं पे कुछ कमी है तो ये planets has that much of you know, इतना केपेबल होता है ये प्लैनेट कि आपके वहाँ पे उस चीज़ को फिल कर पाए, कमियों को ख़त्म कर पाए, कुछ अगर अप एंड डाउन है उस चीज़ को भी ठीक कर पाए और फिर आपका relationship बहुत स्मूथ चले, स्ट्रांग बन जाए, ये बॉन्ड कनेक्ट हो पाए जो बॉन्ड आपने यहाँ पे बनाया है। सो बेसिकली क्या है कि जब आप इस साइन को रोज़ रोज़ देखोगे तो वही सेम इंटेंशन की स्ट्रेंथ वाली कि आपका स्ट्रॉन्ग relationship बहुत स्ट्रांग है एंड जो अफर्मेशन लिखा है बहुत बहुत सिंपल एंड बहुत स्ट्रॉन्ग अफर्मेशन है। सो, ये चीज़ आपका सबकॉन्शियस माइंड बहुत आसानी से एब्जॉर्ब कर लेगा। ओके, कोई if and but का कोई ऑप्शन ही नहीं है यहाँ पे। एंड यस, ये प्लैनेट्स की तो अपने ही पावर्स हैं। तो ये प्लैनेट्स का साइन इस तरह से आप लोग बनाएंगे, इसको रोज़ देखेंगे, रोज़ इस अफर्मेशन को बोलेंगे। कितने दिन करना है तो यस 21 डेज तो कंटिन्यूस करिए, या फिर तब तक करिए जब तक कि आप अपने relationship में इस वाले लेवल पे नहीं पहुंच जाते। ये जो टुगेदर है इस लेवल पे आप नहीं पहुंच जाते तब तक करिए। Okay, so and yes, universe will bless you and definitely सब होगा, डेफिनेटली होगा, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ जो लोग अब वीनस का साइन अपने अपने हाथ पे बना रहे थे वो एज इट इज़ बनाते रहेंगे। बहुत इफेक्टिव है, बहुत हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive, stay safe.